इससे बड़ी विडंबना क्या हो सकती है कि एक मुख्यमंत्री जो 16 साल से कुर्सी पर काबिज है, वो कहता हो कि आजकल के नए लोग इंटरनेट मीडिया को देखते रहते हैं, लेकिन उन्हें पुरानी बातों को नहीं भूलनी चाहिए। इससे बड़ा दुख क्या हो सकता है कि जिस मुजफ्फरपुर के बोचहा में माननीय सीएम साहब जाकर ये बोल आए कि आथर घाट पुल जुलाई में शुरू हो जाएगा, और ये बोलते वक्त उन्हें अपना ही वादा नहीं याद रहा कि पांच साल पहले उन्होंने कहा था कि ये जल्द से जल्द शुरू होगा। वैसे मुख्यमंत्री जी कौन सी पुरानी बातों का जिक्र कर रहे थे, वो क्या याद दिलाना चाह रहे थे? हमको लगता है कि उनके संज्ञान में दो दिन पहले का घटना शायद नहीं है। सीएम साहब, आपके इस उत्कृष्ट bihar में आपका सरकारी कर्मचारी 60 फीट लंबा 100 टन का पुल चोरी करवा देता है और आप पुरानी बातों को याद करने का सलाह दे रहे हैं। चुनाव में जीत हार के इतर जिस पॉजिटिविटी और विकास की बात हम करते हैं वो शायद सीएम साहब में है ही नहीं। कल सीएम साहब ने बोचहा के लंबा चौड़ा जाकर वहां भाषण दिया, जिसे सुनकर लगा कि आह, इतना प्यारा झूठ कैसे कोई बोल सकता है। और इसीलिए हम सोचे कि जब सीएम साहब पुरानी बातों को याद दिला ही रहे हैं तो हम भी उनको कुछ याद दिला देते हैं। अब नमस्कार स्वीकार करिएगा, मेरा नाम prashant rai है और आप Janta Junction देख रहे हैं। Nitish जी कहते हैं कि जब से कुर्सी संभाले हैं तब से सिर्फ सेवा ही किए हैं। हम बस इतना जानना चाहते हैं कि कौन सा सेवा। पुरानी बातों को छोड़ भी दे तो इस चुनाव में आपने कहा था कि 19 लाख रोजगार देंगे, कितनी बहाली हुई है Nitish जी? कौन सा दिन होता है कि सड़क पर लड़का लड़की लोग चिल्ला नहीं रहा होता है? किस विकास की बात कर रहे हैं आप? वो विकास जहां आपके शेल्टर होम की लड़कियों से धंधा करवाया जाता है। जानते हैं सर, हम गए थे बोचहा, विकास के नाम पर बंद रहने वाला गांव आपको गाली दे रहा था। हमको बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। मेरे सीएम को मेरे सामने लोग मां बहन का गाली दे रहा था और कह रहा था कि पेड़ पर चढ़कर मैदान करते हैं। क्या इसी को विकास कहते हैं? और अगर कहते हैं तो लानत स्वीकार कीजिए। आगे सीएम साहब कहते हैं कि पुल पुलिया पर हमने बहुत काम किया है। जानते हैं हुजूर, वहां ऐसे कई गांव हैं जहां सड़क ही नहीं है, कई विद्यालय हैं जहां पंखा ही नहीं है, पूरे विधानसभा में रोजगार का कोई साधन नहीं है। हमको बस ये समझा दीजिए कि सड़क है ये नहीं है, विद्यालय ठीक है ही नहीं, रोजगार ही नहीं है, तो आपका विकास मंगल ग्रह पर है क्या? मंच पर चढ़कर nitish kumar महिलाओं के आरक्षण की बात जब कर रहे थे तो हमको लग रहा था कि कितना दोहरापन है उनकी बातों में। अगर वाकई में महिलाओं को आरक्षण दिया गया होता और वाकई में महिलाओं को विकसित किया गया होता तो रोज bihar से यह खबर नहीं आती कि फलना लड़की का रेप हो गया और विद्यालय जाने वक्त लड़की का साइकिल छीन के फेंकने के बाद वो मरी हुई हालत में इस जगह से मिली।
विकास के नाम पर नीतीश बाबू ने क्या किया है ये समझ से परे है। इसीलिए क्योंकि जिस सरकारी अफसर को वो दारू न पीने की शपथ दिलाते हैं वही सरकारी अफसर दारू बेचता है, और उसी सरकारी अफसर को हम देख सकते हैं कि कैसे एक पैरेलल इकोनॉमी खड़ी करने में वो सरकार की मदद कर रहा है, और इससे भी उसका मन नहीं भरता है तो वो 60 फीट लंबा पुल चोरी करवा देता है और पूरे विश्व में bihar की थूथू होती है। नालंदा में जाकर हमारे मुख्यमंत्री जी कहते हैं कि हम आप लोगों के प्यार को कभी भूलेंगे ही नहीं। अरे मुख्यमंत्री साहब, गोपालगंज के लोगों ने आपको प्यार नहीं दिया है क्या? क्या सिवान के लोगों से आपको कोई बैर है? और अगर नहीं है तो सिर्फ नालंदा पर इतना प्रेशर क्यों देते हैं आप? विकास के नाम पर ढकोसला करना बहुत आसान है, लेकिन वाकई में अगर आप चाहते हैं कि bihar विकसित हो तो असलियत में मुजफ्फरपुर के बोचहा में घूमिए, अपने विधायकों को बोलिए कि कैंपेनिंग छोड़कर लोगों का दर्द पूछना शुरू करें, और उसके बाद आपको मालूम पड़ेगा कि आपने कितना विकास किया है। वैसे लोग कह रहा है कि आपको केंद्र की राजनीति में शिफ्ट होने का मन है। बात वाजिब भी है, क्योंकि आपको भी लग रहा होगा कि इतना दिन यहां रह लिए तो अब हम यहां रहकर क्या करेंगे। bihar को जितना बर्बाद करना था उतना तो हम कर ही दिए। अगर bihar आपके शासन में आबाद हो गया होता तो आज आपके नाक के नीचे bihar में 10 मुखिया का मर्डर 10 दिन में नहीं हुआ होता। अगर bihar आबाद हो गया होता तो आपने इस विधानसभा चुनाव में अपनी सीटें गंवाई नहीं होती, और चुनाव प्रचार के नाम पर बरसाती मेंढक की तरह निकलने वाले नेताओं को इस बात का ख्याल तो बिल्कुल नहीं रहता है कि उन्होंने वाकई में कोई काम किया है कि नहीं। उन्हें सिर्फ इस बात से मतलब है कि उनके प्रत्याशी कैसे भी जीतकर सदन में पहुंच जाएं, उसके बाद क्या होगा इससे उनको कोई मतलब नहीं है। चुनाव प्रचार थमने के दिन मुख्यमंत्री जी एक विधानसभा में जाकर ये कहते हैं कि आप पुरानी बातों को याद करिए। Nitish जी, हम आपको नई बातों को याद करवाना चाहते हैं। आपके bihar के 11 मजदूर हैदराबाद में मर गए, आपका कौन नेता पूछने गया था वहां? आपने उनकी जान की कीमत कितनी लगाई? 2 लाख। मतलब 2 लाख में आपने ये तय कर लिया कि उनके पूरे परिवार का भरण पोषण हो जाएगा, और इसके बाद आप ये कहते हैं कि हम तो इतना विकास करेंगे कि आप देखते रह जाएंगे। जानते हैं सर, उस विकास में आपको डुबकी लगाना चाहिए, उस विकास में आपको गोता लगाकर ये पूछना चाहिए खुद से कि क्या आपने सच में विकास किया है। और जिस विधानसभा में जाकर आप और आपके मंत्री संतरी भाषण दे रहे थे, उनको ये बिल्कुल नहीं पता है कि वहां के लोग मर रहे हैं। उन्हें ये नहीं पता है कि वहां के लोग बाहर जाकर काम करते हैं, और अगर पता होता तो माननीय सीएम साहब वहां के विद्यालय में बिजली का बोर्ड और पंखा तो कम से कम होना चाहिए था। विकास के नाम पर वोट मांगना नेताओं ने आज तक सीखा ही नहीं है। और अगर स्पेसिफिकली bihar के नेताओं की बात करें तो भाई साहब लोग रंगदारी और बकैती के अलावा इन लोगों को कुछ आता ही नहीं है। और अगर आता तो शायद मुजफ्फरपुर का बोचहा आज विकसित हो चुका होता।
आप कितना भी प्रयास कर लीजिए, आपको Nitish जी के भाषण में एक ऐसा लाइन नहीं मिलेगा जिसको वो चरितार्थ कर चुके हैं। उन्होंने नहीं बताया कि कोरोना में जो मजदूर लौटकर मुजफ्फरपुर आए थे, क्या उन्होंने उनको bihar में नौकरी दिया? Nitish जी ने नहीं बताया कि मुजफ्फरपुर के बोचहा में एक गांव में छह महीना लोग बंद क्यों रहता है। उन्होंने नहीं बताया कि सरकारी अफसर पुल कैसे चोरी कर ले रहा है। उन्होंने नहीं बताया कि सरकार शराबबंदी के लिए अपना सारा संसाधन एक जगह पर क्यों झोंके हुए है। वो ये सब नहीं बताएंगे क्योंकि उनको इस चीज से मतलब नहीं है। अगर मतलब होता तो शायद आज दृश्य कुछ और होता, लेकिन nitish kumar को तो वरदान प्राप्त है, वो मुख्यमंत्री के पद पर बने रहेंगे। बाकी विकास, पुल पुलिया, ये सब सपनों की बातें हैं, सपने में ही अच्छी लगती हैं। जीत की अग्रिम बधाई Nitish जी आपको। आपके लोग शायद आपको जिता दें, लेकिन वो नहीं जानते हैं कि आपने bihar का बेड़ा गर्क किया है और कुछ भी नहीं। धन्यवाद।